ये कहानी है एक छोटे बच्चे चीकू और उसकी मा की चीकू हवाई जहाज की आवाज से बहुत डरा करता था और उसका ये डर दिन बढ़ता ही चला जा रहा था मा ने सोचा कि नहीं ये तो ठीक नहीं है कुछ तो करना पड़ेगा एक दिन चीकू आगन में खेल रहा था तब ही माने हवाई जहाज के आने की आवाज सुनी और मा तब ही चुपचाप से अंदर चली गई और सारे खिड़की और दरवाजों को बंद कर लिया पर जैसे ही एरोपलेन की आवाज चीकू ने सुनी वो बहुत जादा डर गया और होने लगा पर फिर पता है मजे की बात क्या हुई उस दिन के बात से चीकू का डर एकदम से खतम हो गया इसलिए कहते हैं कि जिन्दगी में किसी भी चीज से डरे नहीं उसका डट कर सामना करें और अपनी जिन्दगी में हमेशा आगे बढ़ते रहें